Hello Everyone, स्वागत है आपका हमारे प्यारे से चैनल behanspadhai में। आज हम करेंगे अपना chapter basic ICT skills। ठीक है, एक ऐसा और लगा देती हूँ यहाँ पर। अच्छा, ICT skills क्या होती है? Information and communication technology. Okay, तो इनकी स्किल्स हमें सीखनी है आज इस चैप्टर में। आसान सा चैप्टर है, जो आप बचपन से कंप्यूटर सीखते आ रहे हो ना, बस उसी के चिद्दू चिद्दू से स्टेप लिखे हुए हैं कि नया फोल्डर कैसे बनाते हैं, नई फाइल कैसे बनाते हैं, डिलीट कैसे करते हैं, रीनेम कैसे करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम किसको कहते हैं, बस वही है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर। तो इतने बच्चों जैसा है, इसमें तो आप फुल नंबर लाने चाहिए आपको। तो let's start our chapter without any देरी। अच्छा, कोई भी डाउट हो इंस्टाग्राम पे फॉलो करके डीएम कर लेना, I will reply. ये नोट चाहिए टेलीग्राम पे फॉलो कर लेना और वहाँ से आराम से डाउनलोड कर लेना फ्री में, ठीक है। और, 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 अम, अब शुरू करते हैं अपने इस चैप्टर को कम टाइम में फुल डिटेल लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अब भाई अपने ऑपरेटिंग सिस्टम की, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर होता है। क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर होता है जिसको हम टच वगैरह नहीं कर सकते, देख सकते हैं, ठीक है। और वो क्या करता है, जैसे मैं यूज़र हूँ, ये मेरा कंप्यूटर है, तो यूज़र और कंप्यूटर के बीच में मीडिएटर जो होता है उसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है यूज़र की बात सुनता है और वो जाके कंप्यूटर को बता देता है कि भाई इसको ये चाहिए, इस तरीके से। तो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके फंक्शन क्या होते हैं, कंप्यूटर के जितने भी डिवाइसेस होते हैं उन सबको मैनेज करता है, है ना। और ये देखता है कि डिवाइस अच्छे से फंक्शन कर भी रहा है या नहीं कर रहा, सारे जितने भी सॉफ्टवेयर है उनको कंट्रोल करके रखता है। और कंप्यूटर जो मेमोरी होती है, रैम वगैरह तुम्हारी, उनको भी मैनेज कर लेता है। डिस्क स्पेस कितनी भर रही है, कितनी खाली है, उन सब चीज़ों का भी देखता है। ये क्रिएट करता है, कॉपी करता है, मूव करता है, डिलीट करता है फाइल्स को, ये आपको अलाउ कर देता है ये सब चीज़ें। तो ये फंक्शंस हो गए आपके, है ना। ऑपरेटिंग सिस्टम के टाइप्स, कई सारे टाइप्स हैं वैसे तो। सबसे पहला होता है, सबसे पहला होता है interactive G U I based. G U I क्या होता है? ग्राफिक यूजर इंटरफेस। तो ये आपने सुना होगा काफी बार, है ना। तो graphic user interface in which commands can be entered by, जिसमें कमांड जो है वो एंटर की जा सकती हैं बाय क्लिकिंग, जैसे क्लिक कर दिया, डबल क्लिक कर दिया, राइट क्लिक कर दिया माउस में, तो आपका जो है एक इंटरफेस खुल जाता है कमांड देने से, जैसे कि विंडोज़ में होता है ऐसा। फिर आता है single user single task operating system. अब ये क्या है, दिस टाइप ऑफ, ये भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पर क्या होता है, सिर्फ एक यूजर जो है एक कंप्यूटर पे काम कर सकता है एक टाइम पे, है ना। तो इसलिए नाम है इसका सिंगल यूजर। तो single user multi task operating system क्या होता है, इस टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम में सिंगल यूजर जो है एक टाइम पे काफी सारे काम कर सकता है, जैसे कि आपके विंडोज और, अ, एप्पल मैक ओएस में, ठीक है।
मल्टी यूज़र क्या होता है? मल्टी यूज़र आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में बहुत सारे लोग एक टाइम पे सेम कंप्यूटर पे काम कर सकते हैं। रियल टाइम क्या होता है? रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम में आपकी मशीनरी कंट्रोल की जाती है, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं जैसे कि रोबोट वगैरह, ये सब चीज़ें कंप्यूटर को हैंडल करते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आए? जैसे कि विंडोज सीई और L Y N X O X, ये कुछ एग्जाम्पल हैं। अच्छा, अब आगे देखो डिस्ट्रीब्यूटेड, ये कैसा है जो कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कंप्यूटर्स को अलग-अलग नेटवर्क से कंबाइन करता है, एक सिंगल इंटीग्रेटेड कंप्यूटर बनाता है और लोकेशन, स्टोरेज लोकेशन और लोकेशन भी स्टोर कर लेता है, ठीक है। एग्जाम्पल है विंडोज, यूनिक्स और लिनक्स, ओके। अच्छा, कुछ कॉमनली यूज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम जो सब मोस्टली सभी करते हैं, जैसे कि disk operating system Windows use करते हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया है, विंडोज़ तो बहुत सारे लोग करते हैं, लिनक्स भी यूज़ किया जाता है, और मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में एंड्रॉयड आता है, सैम्बियन, विंडोज़ फ़ोन और आईओएस, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर देखो जो आपकी विंडोज़ सेवन लगी रहती थी ना डेस्कटॉप पे, उसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं, है ना। तो एक तो डेस्कटॉप होता था, पहली स्क्रीन जो होती थी आपकी जिसमें आप वॉलपेपर लगाते थे अपनी फेवरेट सी, वो डेस्कटॉप है आपका पहली स्क्रीन। वॉलपेपर होता था जो आप बढ़िया से कोट्स लगाते थे या फिर बढ़िया सी सीनरी लगाते थे, वो वॉलपेपर होता है। छोटे-छोटे आइकन्स होते हैं माई कंप्यूटर के, रिसाइकल बिन के, तो आइकन्स होते थे। टास्क बार, नीचे टास्क बार होती थी डेस्कटॉप के बॉटम में लंबी सी, उसमें आपका start button, active application, notification area, date and time यहाँ होता था। तो ये कुछ चीज़ें थी आपकी, है ना, विंडोज़ सेवन पे। और आइकन कौन कौन से होते थे? एक तो माई कंप्यूटर जिसमें आपकी स्टोरेज और क्या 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 चीज़ें आपके कंप्यूटर में भरी हुई हैं, फाइल्स, फोल्डर्स वगैरह होते थे, है ना, माई कंप्यूटर में। रिसाइकल बिन में जो चीज़ आप डिलीट कर देते थे, जिन फोल्डर्स, फाइल्स, फोटोज़, वीडियोज़ को, वो सारे रिसाइकल बिन में होते थे, ओके। अब फाइल देख लेते हैं कि भाई फाइल क्या होती है। तो जो भी चीज़ आप कंप्यूटर में स्टोर करते हो ना, वो किसी फाइल के रूप में ही स्टोर होती है, ठीक है। जैसे कि आपने एम एस वर्ड पे काम किया और उसको सेव कर दिया, तो वो डॉट एम जो D dot D O C X के नाम से सेव होती है ना, वो भी एक फाइल के नाम से ही सेव होती है, ठीक है। तो फाइल सिस्टम एक तरीका है जिसमें आप एक फाइल को नाम दे देते हो, उसको स्टोर करते हो, उसको एडिट कर सकते हो और जब चाहे देख सकते हो कि आपने क्या काम किया था, है ना। और कभी-कभी हम इन फाइल्स को एक ग्रुप में भी लगा लेते हैं। जैसे मान लो आपने दस फाइल बना दी, आप चाहते हो कि ये दस फाइल एक जगह पर आ जाए, तो आप उन दस फाइल का एक फोल्डर भी बना सकते हो, ठीक है। अच्छा, फोल्डर कैसे बना सकते हो? अ, इसमें बहुत सारे शॉर्टकट भी होते हैं, है ना। पहले तो सबसे पहले आप माई कंप्यूटर पे जाओ, कंप्यूटर आइकन पे, और एक ड्राइव सेलेक्ट कर लो कि मुझे इस जगह पर अपना फोल्डर बनाना है। राइट राइट क्लिक कर दो माउस पे और एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, न्यू फोल्डर पे दबा दो और उसको रीनेम कर दो, है ना। और दूसरा भी कहीं पे भी राइट क्लिक कर दो किसी भी जगह पर, शॉर्टकट मेन्यू आएगी, वहाँ पर न्यू फोल्डर सेलेक्ट करके टाइप करके एंटर कर दो, ये शॉर्टकट वाला है। और एक फाइल कैसे क्रिएट कर सकते हो उसके भी वही बेसिक स्टेप्स हैं। राइट क्लिक करो किसी भी ब्लैंक जगह पर, शॉर्टकट मेन्यू आएगी, न्यू पे जाना, सेलेक्ट किस टाइप की फाइल बनानी है और वो क्रिएट कर देना, है ना। अब रीनेम कैसे करोगे आप, रीनेम वाला देखो, किसी भी फाइल या फोल्डर पे राइट क्लिक करना, डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, उसमें आपको एक ऑप्शन आ जाएगा मोर प्रॉपर्टीज, फिर जाना रीनेम पे और रीनेम कर देना, एंटर दबा देना। तो वही सारे बेसिक यहाँ पर वो है, ठीक है। या फिर एक छोटा सा है कि एफ ट्वेल्व दबा देना, है ना, सेलेक्ट कर लेना उस फाइल फोल्डर को, F twelve, F two, F two की दबा देना और रीनेम कर देना। अब डिलीट कैसे करोगे, एक तो सेलेक्ट कर लेना जो भी आपको फाइल या फोल्डर आपको डिलीट करना है उसको सेलेक्ट करके और उसके बाद डिलीट ही दबा देना, सिंपल सी बात है। या फिर राइट क्लिक करके डायलॉग बॉक्स आएगा, डिलीट का ऑप्शन दबा के और हो गया काम। कॉपी कैसे करोगे, सेलेक्ट कर लो किसी भी फाइल या फिर फोल्डर को, कंट्रोल सी दबा दो, कॉपी हो गया, है ना। या फिर उस फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके आपके पास आएगा डायलॉग बॉक्स अपीयर, उसके ऊपर कॉपी का ऑप्शन होगा, वो कॉपी कर लेना तो कॉपी हो गया। ये सब बेसिक बेसिक स्टेप है, अभी तक तो आपको आ गए होंगे। अब फिर ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड क्या होता है, कॉपी करना है आपको फाइल एंड फोल्डर को, उसके बाद उसको होल्ड करना है, कंट्रोल की दबाए रखनी है और उसके बाद वो आ जाएगा, ठीक है। कीबोर्ड से आप कंट्रोल सी दबा सकते हो। और हाँ, पेस्ट कैसे करोगे, अगर आपने कंट्रोल सी कर लिया तो कंट्रोल we से आपका पेस्ट हो जाएगा, है ना। अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह पर कोई भी फाइल लेके जानी है, ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड करना है, जैसे मान लो मेरा एक फोल्डर था शिखा के नाम से और वो सेव था डेस्कटॉप पे, अब मैं चाहती हूँ यही वाला फोल्डर जो है ना डॉक्यूमेंट्स वाले एरिया में आ जाए, तो मैं क्या करूँगी, इसको सेलेक्ट करके और उसके बाद कंट्रोल एक्स दबा दूंगी, जिसको, जिसका क्या मतलब होता है कट, डॉक्यूमेंट में आऊँगी कंट्रोल we दबा दूंगी तो पेस्ट हो जाएगा, cut and paste. Copy and paste अलग होता है, कट एंड पेस्ट अलग हो जाता है। पर मान लो अगर आपने कंट्रोल एक्स किया और किसी कारणवश आप उसको पेस्ट नहीं कर पाए तो फिर वो फिर हमेशा के लिए चला जाएगा, कुछ इस तरीके से। सो इट्स बेटर कि आप कंट्रोल सी दबाओ, है ना। अच्छा, परमानेंटली डिलीट कैसे करोगे, राइट क्लिक करो, click the recycle bin icon, और पहले मतलब रिसाइकल बिन में तो वो सारी चीज़ें होती है जो आपकी डिलीटेड होती है, परमानेंट डिलीट करना है तो रिसाइकल बिन को ही साफ कर दो डिलीट के ऑप्शन पे दबा के, है ना, तो एम्प्टी कर देना। रिस्टोर कैसे करोगे, अगर मान लो आपसे कुछ चीज़ गलती से डिलीट हो गई और वो अभी भी रिसाइकल बिन में है, तो आप उस पर क्लिक करना और ऊपर आएगा एक option restore the selected item, वो प्रेस कर देना, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब आगे देखो, apply basic skills for care and maintenance. अब भाई हमारा कंप्यूटर है, उसकी केयर करना, उसकी मेंटेनेंस करना किसकी जिम्मेदारी है, हमारी तो है। आपके जो ये कीबोर्ड होता है इसमें इतनी इतनी धूल जमी रहती है, इसको साफ कौन करेगा, है मैं करूंगी, आप करोगे ना, तो इसलिए आपको इसकी केयर करनी चाहिए, ठीक है। केयर कैसे करोगे, बहुत ईजी चैप्टर है सही में। अच्छा, कंप्यूटर सिस्टम जो है उसको मेंटेनेंस की ज़रूरत है ताकि वो भाई अच्छे से काम करे। अगर ऐसे ही खचाड़ों की तरह छोड़ दोगे तो फेल ही हो जाएगा आपका कंप्यूटर। तो इसलिए रेगुलर मेंटेनेंस करो भाई, उसको खिलाओ पिलाओ, केयरिंग करो ताकि वो अच्छे से काम करता रहे। कंप्यूटर के वायरस से कंप्यूटर को बचाओ, एंटीवायरस इंस्टॉल करके रखो और अपडेट करते रहो पीरियडिकली उस चीज़ को, है ना, ताकि कोई भी डाटा लॉस होने से बच जाए। एक्सटर्नल और इंटरनल पार्ट जितने भी हैं उन सब की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि कंप्यूटर पे डस्ट मत जमने दो, उसके ऊपर बैठ के कुछ खाओ पियो मत, है ना। कीबोर्ड को साफ रखो, अपने हाथ वाथ को साफ करके आओ कंप्यूटर यूज़ करने से पहले। सीडी और डीवीडी को बहुत अच्छे से हैंडल करो ताकि वो डैमेज ना हो जाए। कीबोर्ड को कवर रख लेना जब उसका काम ना हो, है ना। और कैसे कैसे साफ कर सकते हो, पहले तो भाई पावर ऑफ कर दो कंप्यूटर की। कोई भी स्प्रे या फ्लूइड जो है direct component of the computer पे मत मारो, सही सही पे ओके फ्लूइड मारो, ठीक है। Do not allow the cleaning liquid, circuit board के पास कोई लिक्विड मत डालो। रेगुलर मेंटेनेंस कैसे करोगे, एंटीवायरस रेगुलरली आपको अपडेट करना है। जो आपके कंप्यूटर में रेगुलर डिस्क होती है ना, जैसे कि लोकल सी और लोकल डी, इन सबको भी ना चेक करते रहना चाहिए। कभी-कभी अननेसेसरी फाइल्स जो है ना वो यहाँ पर स्टोर हो जाती है, तो उनको डिलीट कर दो और उनकी वजह से ना अ, हमारा कंप्यूटर भी स्लो डाउन होता है। तो बार बार केच आइटम्स वगैरह को डिलीट कर देना, बैकअप लेके रखा करो अपना, सिस्टम को अपडेट किया करो, रैम को इंक्रीज कराओ, स्टोरेज स्पेस भी इंक्रीज करा सकते हो। इंटरनेट फाइल्स जैसे कि केच वगैरह होती है उनको टेम्परेरी वाली उनको डिलीट करते रहना चाहिए। और protecting computer against virus, virus के खिलाफ आप कैसे कंप्यूटर को बचाओगे, वही एंटीवायरस डाउनलोड कर लो, है ना। तो कंप्यूटर वायरस एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो दूसरे प्रोग्राम्स अपने अंदर ले आता है और वो कंप्यूटर का दिमाग खराब कर देता है। और वायरस की फुल फॉर्म क्या होती है, vital information resource under siege. इस एक नंबर का आता है ये, याद कर लेना फुल फॉर्म, ठीक है। वायरस जो है आपका ईमेल मैसेजेस के थ्रू, फ्रॉड ईमेल नहीं आते, उनके थ्रू आ जाता है। एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फैल जाता है। मान लो किसी ने आपको ईमेल कर दिया वायरस, आपने उसको ख-, अ, खोल के देख लिया कि क्या है इस ईमेल में, कोई लिंक आ गया, आपने प्रेस कर दी, ऑटोमेटिकली आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाएगा, ठीक है। सो ऐसे हो जाता है जिससे कि आपका सारा कंप्यूटर का डाटा वो हैकर्स ले जाएंगे, है ना। तो उससे क्या होता है, कंप्यूटर में अगर आपका एंटी वायरस सॉफ्टवेयर है तो उस वायरस को वहीं पे खा जाएगा और कंप्यूटर को अपडेट कर दिया। जैसे M C A free virus scan और उसके बाद Norton antivirus, Microsoft security essentials and quick heal, इस तरीके से। A computer get can get infected with virus, computer जो है वायरस के साथ इन्फेक्ट हो जाएगा in any of the following ways, जैसे कि infected files, infected pen drives, अगर आपका इन्फेक्टेड सीडी रोम और डीवीडी रोम है, या फिर आपके ईमेल के साथ कोई ऐसी अटैचमेंट आई है जो कि इन्फेक्टेड हो, तो इन सब के कारण जो है हमारा कंप्यूटर जो है इन्फेक्ट हो जाता है, मतलब उसकी बीमारी लग जाती है, उसके वायरस हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब कंप्यूटर वायरस क्या नहीं कर सकता, आपके सीडी डीवीडी को ये ठीक आ, कुछ फ़र्क नहीं पहुंचाएगा, आपके कीबोर्ड माउस को कुछ नहीं करेगा ये हार्डवेयर सिस्टम को। कॉमन साइंस क्या होते हैं जिससे कि आपको लगे कि हाँ भाई वायरस हो गया, कंप्यूटर स्लो हो जाएगा, फाइल साइज में चेंज आ सकता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा फाइल्स डाउनलोड हो जाएंगी, क्या पता ऐसा, और कंप्यूटर रिस्पॉन्ड करना स्टॉप कर देगा, बहुत सारी फाइल्स बढ़ जाएंगी और एरर का मैसेज आएगा आपके स्क्रीन पर, कंप्यूटर अपने आप ही रीस्टार्ट हो जाएगा, कुछ इस तरीके से। कुछ पॉइंट्स आपको अपने दिमाग में भी रखने हैं वायरस के लिए। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करो, यूज़ करो, अपडेट रखना उसको, सारी फाइल स्कैन करो जो भी आप इंटरनेट से डाउनलोड कर रहे हो। ईमेल्स किसी भी अननोन इंसान के आपको खोलने नहीं है, किसी भी अनट्रस्ट इंसान को आपको अपना सिस्टम देना ही नहीं है, ठीक है। अब अपनी जो टेम्परेरी फाइल्स आप उनको कैसे रिमूव करोगे, है ना। टेम्परेरी फाइल्स को जो टीएमपी फाइल, देखो टेम्परेरी फाइल्स कैसे निकालोगे, डॉट टीएमपी जो कि ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो ही जाती हैं, तो उन फाइल्स को आप कैसे करोगे, ब्राउज़र हिस्ट्री में जाना और वहाँ पे आपको बहुत सारी आपकी फाइल्स मिल जाएंगी, तो आप उसको रिमूव कर सकते हो डिलीट के ऑप्शन पे दबा के, इस तरीके से। स्टेप्स देखो, कंप्यूटर आइकन पे जाना, ब्राउज़र हिस्ट्री आप क्लियर कर सकते हो, फिर कंप्यूटर पे जाना, my computer पे, उसके बाद कंप्यूटर विंडो जो है ओपन हो जाएगी, है ना, जो कंप्यूटर की विंडोज़ है वो ओपन हो जाएगी। Right click local disk C, इस पे जाना, उसके बाद select properties option from this shortcut menu and उसके बाद प्रॉपर्टी विंडो ओपन होगी, डिस्क क्लीन अप होगा, फिर the disk clean up for C window appear हो जाएगी। फिर click the checks box, check box next to temporary files, temporary internet files etcetera जो भी आपको डिलीट करने हैं और ओके। ये थोड़ा आपको याद करके देखना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ये लोकल सी में जाना और उसके वहाँ पर टेम्परेरी फाइल्स को डिलीट करने के कुछ ये सारे ऑप्शंस हैं, है ना। तो लोकल सी में जाना, राइट क्लिक करना, फिर वहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन आएगा और उसके बाद से फिर आपकी प्रॉपर्टी विंडो ओपन होगी, डिस्क क्लीनअप पे क्लिक करना, फिर विंडोज़ अपीयर होगी, फिर टेम्परेरी फाइल्स को क्लीन करना, डिलीट ओके, तो एक मैसेज कंफर्मेशन वाला अवेलेबल हो जाएगा। फोल्डर, टेम्परेरी फोल्डर को कैसे रिमूव करोगे आप वो भी देखो, इसमें भी थोड़ा लोचा है। विंडोज़ बटन पे प्रेस करना, प्लस आर आपको कीबोर्ड पे भी प्रेस करना है, run the run dialog box, run dialog box appear आएगा, ये परसेंटेज टेम्प परसेंटेज आपको टाइप करना है, फिर टेम्प फोल्डर ओपन हो जाएगा, कंट्रोल ए से आप सारी फाइल्स और फोल्डर्स को सेलेक्ट कर लोगे, डिलीट दबा दोगे, मैसेज आएगा, येस कंफर्म कर देना और सारी uh, सारी फाइल्स और फोल्डर्स जो भी आपको नहीं चाहिए टेम्परेरी वाली वो डिलीट हो जाएंगी, ठीक है। फायरवॉल क्या होता है भाई, ये प्रोग्रामेबल डिवाइस है या फिर एक सॉफ्टवेयर है, नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम ये करता है, मॉनिटर्स देख मॉनिटरिंग करता है, सिक्योरिटी सिस्टम कंट्रोल करता है इनकमिंग और आउटकमिंग ट्रैफिक की, कहाँ से ट्रैफिक वगैरह आ रहा है, ये मतलब मोस्टली प्रोटेक्ट करता है हमारे कंप्यूटर को। कुकीज़ क्या होती है भाई, आप किसी भी साइट पर जाते हो वो आपसे कंफर्मेशन लेते हैं कुकीज़ का, तो आप कर देते हो एक्सेप्ट, तो वो क्या करते हैं उस साइट पे आपने जो जो चीज़ देखी है, ऑब्जर्व की है, वो सारी चीज़ें जो आपके कंप्यूटर में डाल देते हैं और वो पर्टिकुलर साइट्स जो हैं आपका डेटा ले लेती हैं कि आपने इस साइट पर से क्या-क्या लिया है, क्या-क्या देखा है, क्या चीज़ आपको पसंद आई है, तो वो कुकीज़ होती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे जो चैप्टर है वो फाइनली ख़त्म होता है। एंड आई होप आपको मेरे पढ़ाने का तरीका काफ़ी अच्छा लगा होगा, चैप्टर भी समझ में आ गया होगा। So what you have to do, so if you like the video and the explanation then please do like, share, comment and subscribe the channel. Thank you so much.